इस तरह लहसुन खाओगे तो मरते दम तक बीमार नहीं पड़ोगे। दोस्तों, क्या आप जानते हैं ayurveda में छह स्वादों के बारे में बताया गया है, जिनमें से पांच स्वाद लहसुन में मौजूद है। लहसुन में तीखा, मीठा, नमकीन, कड़वा और कसैला स्वाद होता है। इसमें सिर्फ खट्टा स्वाद नहीं होता। लहसुन को प्राचीन समय से ही पूरी दुनिया में खाया जाता रहा है। आपको जानकर आश्चर्य होगा कि ग्रीस में कुछ देवताओं के लिए लहसुन को प्रसाद के रूप में चढ़ाया जाता है। कई सालों पहले ग्रीस में ओलंपिक खिलाड़ी अपना प्रदर्शन को बेहतर करने के लिए लहसुन का सेवन किया करते थे। पर्शिया, तिब्बत, इजराइल जैसे कई देशों में लहसुन को औषधीय गुणों के लिए जाना जाता रहा है। लहसुन दोस्तों नेचुरल एंटीबायोटिक है। मिस्र में जब पिरामिड बन रहा था तो उस समय पिरामिड बनाने वाले गुलामों के लिए लहसुन का इस्तेमाल सप्लीमेंट के रूप में किया जाता रहा है। यूं ही नहीं, लहसुन को ayurveda में धरती का अमृत कहा गया है। ayurveda में लहसुन को घर का वैद्य भी कहा गया है। कितनी बड़ी बात है, जरा सोचिए क्यों कहा गया होगा। जब मॉडर्न साइंस ने लहसुन पर रिसर्च की तो उनकी आंखें खुली की खुली रह गई। ये सब देख करके वही सारी बातें मैं आपको आज इस वीडियो में बताने वाला हूं कि क्या-क्या फायदे मॉडर्न मेडिकल साइंस ने बताए हैं और क्या फायदे ayurveda में बताए हैं और कैसे मिलेंगे ये सारे फायदे। आपको ये सारी बातें इस वीडियो में बताऊंगा, तो वीडियो से अंत तक बने रहिएगा। लहसुन के गुणों की बात करें तो लहसुन में बहुत से मिनरल्स और विटामिन्स अच्छी मात्रा में होते हैं। गार्लिक यानी लहसुन विटामिन सी और विटामिन बी सिक्स का भंडार है। मिनरल्स की बात की जाए तो लहसुन में फॉस्फोरस, मैंगनीज, जिंक, कैल्शियम और आयरन की अच्छी मात्रा होती है। इसमें कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, थियामिन और पैंटोथेनिक एसिड भी होती है। लहसुन में एंटीऑक्सीडेंट और एंटीसेप्टिक गुण होते हैं जो हमारी इम्यूनिटी को बढ़ाने का काम करते हैं। इनमें एलिसिन और दूसरे सल्फर कंपाउंड्स मौजूद होते हैं जो लहसुन को और भी ज्यादा असरदार औषधि बनाते हैं। अपने औषधीय गुणों से भरपूर लहसुन के हेल्थ बेनिफिट बहुत ज्यादा हैं दोस्तों, जिनमें दिल की बीमारी को ठीक करना, डायबिटीज का उपचार करना, कैंसर सेल्स से प्रोटेक्ट करना, इस तरह के बहुत से फायदे देता है। इसके अलावा स्किन रिलेटेड कुछ समस्याओं में इसका ऊपरी तौर पर इस्तेमाल किया जा सकता है, जैसे एक ने पिंपल्स हो गए या फिर कहीं खुजली हो गया है, रिंग वॉर्म हो गए हैं, वहां पर आप लहसुन का ऊपरी तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं। आइए डिटेल्स से जानते हैं लहसुन के फायदे यानी हेल्थ बेनिफिट के बारे में। रोजाना लहसुन खाएंगे तो ये आपके दिल के लिए फायदेमंद होगा। इनमें बहुत से पोषक तत्व और मिनरल्स अच्छी मात्रा में होते हैं जो हार्ट को हेल्दी रखने में मदद करते हैं। लहसुन में मौजूद एलिसिन के एंटीऑक्सीडेंट गुणों के कारण यह शरीर में मौजूद एक्स्ट्रा कोलेस्ट्रॉल के स्तर को कम करने में मदद करता है। लहसुन आपके खून में प्लेटलेट्स की चिपचिपाहट को कम करने में हेल्प करता है। ये प्लेटलेट्स ब्लड क्लॉट जमने के लिए जिम्मेदार होते हैं। जी हाँ दोस्तों, लहसुन रोजाना खाएंगे तो यह नसों में ब्लॉकेज नहीं होने देता।
लेकिन इनके इन फायदों को लेने के लिए लहसुन को पकाने की जगह आपको कच्चा लहसुन सेवन करना होगा। बहुत से लोग हैं जो सब्जियों में, दाल वगैरह में डालकर लहसुन का सेवन करते हैं, लेकिन इस तरह से लेने से आपको लहसुन के पूरे फायदे नहीं मिलते हैं। अगर आप लहसुन को कच्चा खाएंगे या इसे भून कर खाएंगे आग में तो आपको इसके पूरे फायदे मिलेंगे। हम सभी लोग सब्जियों में या फिर दाल में तड़का लगाकर लहसुन का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन इसके पूरे फायदे चाहते हो तो आप लहसुन को कच्चा खाओ, क्योंकि लहसुन में जो सल्फर की मात्रा होती है, लहसुन को पका देने से उसकी मात्रा कम हो जाती है। इसलिए इसके पूरे फायदे लेने के लिए आप इसे भूनकर खा सकते हैं या फिर कच्चा खा सकते हैं। अगले फायदे की बात करें तो प्राचीन समय से ही सर्दी और बुखार जैसी समस्याओं का उपचार करने के लिए लहसुन का उपयोग किया जाता रहा है। जैसे कि आप जानते हैं कि लहसुन खाने से हमारे इम्यूनिटी को बढ़ाता है। प्रतिरक्षा शक्ति बढ़ने से आपका शरीर कॉमन कोल्ड, फीवर जैसी समस्याओं से लड़ने में सक्षम होता है। इसमें मौजूद पोषक तत्व शरीर में साइटोकिन्स के स्तर को कम करने में हेल्प करते हैं। आप लहसुन खाकर सर्दी, खांसी, जुकाम, वायरल फीवर जैसी समस्याओं से बच सकते हो। तो इसके लिए आपको कैसे इसका सेवन करना है? अगर आपको सर्दी, खांसी, जुकाम की समस्या है, वायरल फीवर है, है ना, आपकी इम्यूनिटी कमजोर हो गई है, तो क्या कीजिए, एक गिलास गुनगुना पानी लीजिए, उसमें दो से तीन चुटकी हल्दी डालिए, साथ में दो कली लहसुन को कूट कर पानी में घोलकर सुबह सुबह पी लेना है। इसके अलावा छोटे बच्चों को लहसुन की कलियों को धागे में बांधकर उनके गले में पहनाने से कफ, खांसी की समस्या से छुटकारा मिलता है। जैसे माला बनाते हैं ना, उस तरह से आप लहसुन की कलियों को बांधकर माला बना लीजिएगा और बच्चों को पहना दीजिएगा, इससे उनके खांसी का उपचार हो जाएगा। बहुत ही पुराना रेमेडी है दोस्तों। आज भी गांव में छोटे बच्चों को जब भी खांसी होती है तो लहसुन की कलियों की माला बनाकर उन्हें पहनाया जाता है। इसके अलावा अगले फायदे की बात करें तो इससे वजन कंट्रोल होता है। जी हाँ, लहसुन रेगुलर खाने से एडिपोजेनिक टिश्यूज को रोकने और साथ ही यह शरीर में थर्मोजेनेसिस को बढ़ाता है और ज़्यादा फैट बर्न करने के लिए और एलडीएल यानी खराब कोलेस्ट्रॉल को कम करने में यह मदद करता है। अपने वेट को कम करने के लिए आप रोजाना सुबह खाली पेट दो कच्ची कली लहसुन का सेवन करें और कुछ देर के बाद आप गुनगुने नींबू पानी का सेवन कर सकते हैं। इस तरह से लेने से आपका वजन तेजी से कम होगा। इसके अलावा लहसुन में दोस्तों कोलिन नाम का तत्व होता है जो बहुत ही कम चीजों में मिलता है। ये क्या करता है, जिन लोगों को थकान रहती है, हमेशा थके थके से रहते हैं, शरीर में कोई एनर्जी नहीं रहती, तो उनकी जो थकान होती है वो कोलिन की कमी से होती है। और ये जो कोलिन है बहुत होता है गार्लिक के अंदर, ये आपकी थकान को बिल्कुल खत्म कर देता है। लहसुन खाते ही मसल में, मांसपेशियों में जितने भी आपके दर्द हैं उन दर्द को ये ठीक कर देता है। कोलिन की अधिक मात्रा की वजह से अगर आपकी नर्व वीक हो गई है, नसें कमजोर हो गई हैं, तो उनको ये ताकत देता है। इसके अलावा गार्लिक अपने एंटीऑक्सीडेंट और एंटी इंफ्लेमेटरी गुणों के कारण दिमाग के सेहत को बेहतर बनाता है।
यह अल्जाइमर और डिमेंशिया जैसी न्यूरोजेनरेटिव बीमारियों में असरदार है। जिनका दिमाग थोड़ा कम काम करता है, जिनका ब्रेन स्लो हो जाता है, उसको ये सही करता है। आपका मूड अगर बार बार चेंज होता है, आपको स्ट्रेस है, डिप्रेशन है, उसको भी ये लहसुन ठीक करता है। इसके अलावा कैंसर और पेप्टिक अल्सर से बचाता है। लहसुन में ज़्यादा मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट होते हैं, जिस वजह से यह फेफड़े, प्रोस्टेट, ब्लैडर, पेट, लीवर के कैंसर से शरीर की रक्षा करता है, प्रोटेक्ट करता है। लहसुन का एंटीबैक्टीरियल गुण पेप्टिक अल्सर को भी रोकता है। लहसुन खाओगे तो आप अल्सर से भी बचे रहोगे और साथ साथ में कैंसर सेल्स को भी ये मारता रहेगा, जिससे आपके शरीर को यह कैंसर से प्रोटेक्ट करेगा। इसके अलावा अगले फायदे की बात की जाए तो ये यूटीआई और किडनी इन्फेक्शन में फायदेमंद होता है। अगर किसी को यूरिन इन्फेक्शन की समस्या होती हो बार बार या फिर किडनी में इन्फेक्शन हो गया हो तो उनको रोजाना सुबह सुबह खाली पेट दो से तीन कली लहसुन का सेवन एक कप गुनगुने पानी के साथ करना चाहिए। इस तरह से लहसुन खाने से यूटीआई में जबरदस्त फायदा मिलता है दोस्तों। लहसुन के अंदर ऐसे गुण पाए जाते हैं जो इन्फेक्शन को बढ़ाने वाले बैक्टीरिया को मारने का काम करता है। इसके अलावा ये किडनी इन्फेक्शन को रोकने में भी हेल्प करता है। अगले फायदे की बात करें तो नियमित डाइट में लहसुन खाने से यह ऑस्टियोआर्थराइटिस की शुरुआत को रोकने या फिर कम करने में ये हेल्प करता है। रिसर्च में पता चला है कि लहसुन में डाइसल्फाइड नाम का कंपाउंड होता है जो हड्डियों की डेंसिटी को बनाए रखने में हेल्प करता है और इसलिए ये ऑस्टियोआर्थराइटिस और गठिया जैसी बीमारी को रोकने में मदद करता है। अगले फायदे की बात करें तो ये यौन शक्ति को बढ़ाने का काम करता है दोस्तों। लहसुन यौन कमजोरी को दूर करने में हेल्प करता है। यह महिला और पुरुष दोनों में यौन इच्छा को बढ़ाने का काम करता है। आपके अंदरूनी ताकत को बढ़ाने का काम करता है। आप अपनी यौन शक्ति को बढ़ाने के लिए क्या करें, 200 ग्राम लहसुन की कलियों को छीलकर कूटकर 500 ग्राम शहद में डालकर रख दें और रोजाना दो दो चम्मच सुबह शाम पानी के साथ लें। जरूर करके देखिए। इस तरह से आप अपनी यौन शक्ति को बढ़ाने के लिए लहसुन का उपयोग कर सकते हैं। अगर आपको यौन से संबंधित कोई बीमारी है तो आप लहसुन का इस्तेमाल इस तरह से 90 दिनों तक जरूर करके देखिए। अगर आप डायबिटिक हैं तो शहद का इस्तेमाल नहीं करना है, सिर्फ लहसुन का इस्तेमाल करना है। इसके अलावा ये नसों में झंझनाहट, हाथ पैर में झुंझुनी से भी ये छुटकारा दिलाता है। इससे नर्व सिस्टम दुरुस्त रहता है। इसके लिए आप रोजाना दो कच्ची कली लहसुन खाना शुरू कर दीजिए। चलिए, ये तो हो गया लहसुन के फायदे। अब किन लोगों को कच्चा लहसुन नहीं खाना चाहिए इसके बारे में जानते हैं। जिनका लीवर कमजोर होता है उन्हें खाली पेट कच्चा लहसुन नहीं खाना चाहिए। लहसुन में एंटीऑक्सीडेंट की मात्रा बहुत ज्यादा होती है जो कमजोर लीवर वालों के लिए सही नहीं है, इसलिए वे लोग इसे अवॉइड ही करें। इसके अलावा कच्चे लहसुन की तासीर गर्म होती है, इसलिए प्रेग्नेंट महिलाएं इसका सेवन ना करें या फिर अपने डॉक्टर की सलाह पर ही इसका सेवन करें। लहसुन दोस्तों नेचुरली खून को पतला करने का काम करता है। अगर किसी की सर्जरी होने वाली है तो सर्जरी होने से पहले लहसुन का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए और सर्जरी होने के वन वीक तक भी लहसुन का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। तो यह है दोस्तों लहसुन के बेहतरीन फायदे।
वीडियो की जानकारी कैसे लेगी आप हमें कमेंट करके बताइएगा और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ, परिवार के सदस्यों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा। मिलता हूं अगले वीडियो में, धन्यवाद।